हेलो दोस्तों, अजीतेम भाई की गाड़ी की सर्विस की वीडियो मैंने कुछ दिनों पहले दी थी और आज हम लोग आए हुए हैं ajmera tyres में। यहाँ पर इनकी गाड़ी का टायर रोटेशन भी करेंगे, wheel alignment और wheel balancing भी किए जाएंगे। इन सारे प्रोसेसेस के बेनिफिट मैं आपको बताऊंगा, प्रॉब्लम्स जब आते हैं गाड़ी के टायर्स में तो कैसे समझ में आता है वो बताऊंगा, प्रोसेस किस तरह से होता है और खर्चे के बारे में भी आपको बताऊंगा। सारा प्रोसेस समझ लेने के बाद में और एक्सपेंसेस समझ लेने के बाद में आपको भी रियलाइज हो जाएगा कि अपने गाड़ी के टायर्स को मेंटेन करने के लिए इन सभी प्रोसेस से गुजारना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिलहाल अजीतेम भाई की गाड़ी के सारे टायर्स निकाले जा रहे हैं एक एक करके और व्हील बैलेंसर पर रख करके उसकी बैलेंसिंग होगी, तो आपको सारा प्रोसेस अभी समझ में आएगा डिटेल में। और आखिरी में मैं आपको अजीतेम भाई का फीडबैक भी लेकर के बताऊंगा कि उनकी गाड़ी को थर्टी वन थाउजेंड किलोमीटर हो चुके हैं तो किस तरह से मेंटेन करते आए हैं अपनी गाड़ी को, और उनके टायर्स में wheel alignment, balancing and rotation करते रहने के बाद में उनका एक्सपीरियंस कैसा लगता है, T P M S को वो कैसे एडजस्ट करते हैं इसके बाद में वो भी मैं आपको बताऊंगा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली अजीतेम भाई जब अननोन पार्किंग में गाड़ी लगाते हैं तो अपनी पार्किंग को कैसे सॉल्व करते हैं वो चीज़ भी आप, आप लोगों को बताएंगे। तो आज ये वीडियो देखने के बाद आप एक स्मार्ट कार ओनर बन पाएंगे, इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। And now let's start. सबसे पहले wheel balancing, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें टायर और व्हील की पूरी असेंबली के वेट को इवनली बैलेंस किया जाता है ताकि वो इवनली हाई स्पीड पर ट्रैवल करते रह सके। Balancing प्रोसेस में व्हील को माउंट किया जाता है एक बैलेंसर मशीन के ऊपर, जहां पर उसको बिल्कुल सेंटर में रखते हुए इस तरह से स्पिन किया जाता है कि वो डिटरमाइन करके बता सके कि वजन कौन से वाले पोर्शन में कम या ज्यादा लग रहा है और बैलेंसिंग की किस तरह से जरूरत पड़ेगी। जब गाड़ी में नए टायर लगाए जाते हैं तो wheel balancing करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है ताकि हम श्योर हो जाएं कि wheel balancing प्रॉपर है और हमें अच्छी एफिशिएंसी और अच्छा ड्राइव एक्सपीरियंस मिलता रहेगा। इस प्रोसेस में व्हील की रोटेशन को पूरी तरह से स्मूथ बनाया जाता है ताकि कहीं पर भी लाइट वेट या ज़्यादा वेट ना रह जाए, और अगर कहीं पर थोड़ा सा भी स्लाइट डिफरेंस वेट का रह जाता है तो उससे गाड़ी में वाइब्रेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे जैसे हम गाड़ी चलाते रहते हैं टायर घसते रहता है और पर्टिकुलर पोर्शन से वेट कम होता रहता है। इवन हाई स्पीड पर चलाते वक्त अपने टायर को ज़्यादा स्ट्रेस पड़ने लग जाता है तो वहाँ पर भी अंदर से इम्बैलेंसिंग होकर के बाहर तक के वो इम्पैक्ट करने लगता है। इसलिए wheel balancing time to time करवाते रहना अच्छा होता है। अगर व्हील्स की बैलेंसिंग अच्छे से हो चुकी है तो राइड भी स्मूथ हो जाएंगी, बिना वाइब्रेशन की रहेंगी। और अगर wheel balancing अच्छे से नहीं होती है तो जो गाड़ी के टायर है वो भी जल्दी जल्दी वेयर आउट होते रहेंगे और आपके सस्पेंशन भी डैमेज होते रहेंगे। अगर आप बहुत वक्त तक wheel balancing नहीं करवाते और इंतजार करते हैं प्रॉब्लम्स आने का, तो आपको याद दिला दूं, स्टीयरिंग पर होने वाले वाइब्रेशन या कभी कभी फ्लोर बोर्ड पर या फिर सीट पर होने वाले हल्के हल्के वाइब्रेशन भी आपको एहसास दिला सकते हैं कि wheel balancing का वक्त आ गया है। Wheel balancing के लिए गाड़ी में चारों ही टायर्स को गाड़ी से निकाल करके बैलेंसर पर लगाया जाता है, इसलिए इसी प्रोसेस के दौरान wheel rotation भी किया जाता है अक्सर। और wheel rotation जो है उसमें क्या होता है, आप अपने टायर्स की पोजीशंस चेंज कर रहे होते हो, जैसे सामने वाले टायर्स को पीछे वाले टायर्स के साथ एक्सचेंज कर लिया जाए या फिर डायगोनल एक्सचेंज कर लिया जाए, फ्रंट लेफ्ट को रियर राइट के साथ में, फ्रंट राइट को रियर लेफ्ट के साथ में।
हर एक टायर पर जो लोड होता है ड्राइविंग के दौरान वो अलग होता है, इसलिए सारे टायर्स को सारे पोजीशंस पर एक एक बार अपनी लाइफ टाइम में यूज कर लेने से आपका जो ओवरऑल टायर वेयर है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है चारों टायर्स के बीच में। फॉर एग्जांपल, जैसे आपकी फ्रंट व्हील ड्राइव वाली गाड़ी है तो आपके इंजन लोड जो है वो फ्रंट वाले टायर्स पर पड़ेगा। जब जब आप एक्सेलरेट करोगे तो आपके फ्रंट टायर जो है ज्यादा घसेंगे। इसी तरह से जब जब आप ब्रेक्स लगाते हैं तो ब्रेकिंग लोड भी आपके फ्रंट टायर्स पर ज्यादा पड़ता है। तो इस तरह से फ्रंट टायर जल्दी घसने के चांसेस रहते हैं, इसलिए उन्हें फ्रंट की जगह पर पीछे भी लगाना पड़ता है एक्सचेंज करने के बाद में, ताकि इस तरह के wheel rotation की वजह से पीछे वाले टायर जो कम घिस रहे थे अब वो भी थोड़ा ज्यादा घिस सके और सामने वाले टायर जो है वो अब कम घिस सके, तो दोनों की जो लाइफ है वो प्रॉपरली बैलेंस हो जाए। wheel balancing की तरह wheel rotation का भी एक अच्छा रूटीन फॉलो करना जरूरी होता है। आइडियली आठ से दस हजार किलोमीटर पर, मतलब हर बार इंजन ऑयल चेंज करवाते वक्त अगर आप wheel rotation करवा देंगे तो आपका बेहद फायदा होगा। अब टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम, अगर आपकी गाड़ी में सेंसर्स लगे हुए हैं तो याद रहे कि wheel rotation के बाद में आपको रिकैलिब्रेशन करना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। अगर आप खुद आफ्टर मार्केट से खरीद कर लाए हैं अपना टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम, जैसा अजीतेम भाई ने भी खरीदा है, तो आपको फर्स्ट टाइम इंस्टॉलेशन के दौरान एक बार कैलिब्रेशन करके तो मिल ही गया होगा, जिसका मतलब T P M S की स्क्रीन में जो आपको टायर की पोजीशन दिखाई जा रही है और प्रेशर बताया जा रहा है, अब वो सारे फिगर्स जो है वो मिसमैच हो जाएंगे क्योंकि आपके टायर की पोजीशन चेंज हो चुकी है और उसमें लगे हुए सेंसर भी आगे की जगह पीछे चले गए हैं। तो आपको ये याद रखना है कि कौन से वाले टायर कहाँ गए हैं, उसके हिसाब से रिकैलिब्रेट करना है। वैसे ये फाइनल वर्क नहीं है, ये तो एक बार आप सिर्फ ट्राई कर रहे हो, सब काम हो जाने के बाद में फिर से आप एयर प्रेशर डाल करके चेक कर सकते हो कि सेंसर कौन से वाले टायर पर प्रेशर बढ़ाता हुआ दिखा रहा है, क्या उसकी पोजीशन आपके T P M S में सही दिखा रहा है या नहीं। इस T P M S recalibration का आखिरी प्रोसेस मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताऊंगा, पहले मैं आपको wheel alignment दिखा देता हूं। Wheel alignment जो है ये प्रोसेस क्यों किया जाता है, जब आपकी गाड़ी को आप नोटिस करो चलाते चलाते स्टीयरिंग पर हाथ नहीं रखा और अपनी आप वो गाड़ी एक तरफ पुल होती जा रही है, यानी लेफ्ट की तरफ या राइट की तरफ धकेली जा रही है, तो आपको समझ में आ रहा है कि स्टीयरिंग सिस्टम थोड़ा सा बिगड़ रहा है और अनइवन वेयर एंड टेयर भी आप अपने टायर पर हो सकता है नोटिस कर रहे हो। वन साइड की तरफ ही आपकी टायर ज्यादा घस रहे होंगे, हो सकता है आपका स्टीयरिंग अपने आप वापस रिटर्न होकर के नहीं आता हो उतनी अच्छी तरह से जैसे वो पहले आया करता था, या हो सकता है आपके टायर ज्यादा नॉइज करते हो जब भी आप टर्निंग वगैरह कर रहे होते हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि आपका स्टीयरिंग व्हील थोड़ा सा टिल्ट किया हुआ है जबकि आपकी गाड़ी स्ट्रेट चल रही है, तो इसका मतलब ये हो सकता है कि आपके टायर्स की जो पोजिशनिंग है सस्पेंशन सिस्टम से जुड़ करके जो लगी हुई है वो अच्छी नहीं है, उसमें थोड़ी सी अलाइनमेंट बिगड़ चुकी है, वो स्ट्रेट लाइन में नहीं है जैसा उनको होना चाहिए। इसके लिए तीनों एक्सिस में यानी कि तीनों डायमेंशंस में टायर की पोजीशन को स्ट्रेट रखना जरूरी होता है, इसलिए इसके लिए भी कंप्यूटराइज्ड सिस्टम चेकअप होता है। Wheel alignment जो है वो आपके टायर्स को बहुत प्रॉपरली परफॉर्म करने के लिए, बहुत अच्छे लॉन्ग लाइफ देने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो wheel alignment process में जब जब एक कंप्यूटराइज्ड और कैमरा सिस्टम के साथ में आपके टायर्स की लाइनिंग ठीक की जाती है तो आपकी गाड़ी वन डायरेक्शनल में जाने की जगह स्ट्रेट चलने में बहुत अच्छी हो जाती है और वाइब्रेशंस को भी बहुत कम कर देती है।
Wheel alignment basically एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आपके जो चारों टायर्स हैं उनको एक स्ट्रेट लाइन में किया जाता है, जिसका मतलब वो गाड़ी की डायरेक्शन के हिसाब से तो एकदम स्ट्रेट रहेंगे ही, ऊपर से नीचे की तरफ भी अगर आप देखते हैं तो वहां से भी स्ट्रेट रहेंगे, और जो उनकी पोजीशनिंग है वो ना तो आगे की तरफ टिल्टेड है ना पीछे की तरफ टिल्टेड है। इस तरह से थ्री डायरेक्शंस में जो गाड़ी का टायर है वो प्रॉपर रहे, उसके लिए अपन wheel alignment करते हैं। So in total wheel alignment में तीन प्रकार के एडजस्टमेंट्स चेक किए जाते हैं अगर कहीं कोई गड़बड़ रही तो। पहला होता है toe in and toe out, जिसमें टायर्स लेफ्ट की तरफ या राइट की तरफ टिल्टेड रह सकते हैं, जिसकी वजह से आपके टायर्स की घसना बहुत और वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा हो सकता है। और ये चीज़ें भी कंप्यूटर स्कैन से पोजीशन के हिसाब से चेक की जा सकती है। स्टीयरिंग सिस्टम के साथ में भी चेक करना होता है। अभी जो रैक एंड पिनियन वाले स्टीयरिंग सिस्टम आए हुए हैं इसमें ये प्रॉब्लम जो है कम हो जाती है, लेकिन होती ज़रूर है, तो थोड़ा बहुत चेकअप करते रहना पड़ता है। Time to time wheel alignment check कराएंगे आपको ज़्यादा प्रॉब्लम दिखेंगे नहीं, लेकिन अगर नहीं चेकअप कराएंगे तो प्रॉब्लम बढ़ते जाएंगे, फिर आपके टायर बहुत ज़्यादा घस जाएंगे। इसके अलावा दूसरा एडजस्टमेंट होता है कैम्बर एडजस्टमेंट, जिसमें दोनों टायर्स ऊपर की तरफ से अंदर या फिर नीचे की तरफ से अंदर की तरफ टिल्ट हो गए होंगे, तो वहां पर भी अपनी पोजीशनिंग खराब हो जाती है और टायर ऑब्वियसली जमीन पे पूरी तरह से इवनली सरफेस नहीं कर पाने की वजह से प्रॉपरली नहीं घस रहे होंगे और इवनली उस पर लोड डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रहा होगा, तो एफिशिएंसी खराब होगी, ड्राइव एक्सपीरियंस भी खराब होगा, परफॉर्मेंस खराब होगा, हाई स्पीड स्टेबिलिटी भी बहुत घटिया हो जाएगी। इसके अलावा कास्टर एडजस्टमेंट होता है, जिसमें टायर की जो पोजीशन है, अगर आप लेफ्ट या राइट साइड पे गाड़ी को देखें तो या तो टायर थोड़ा आगे की तरफ होगा व्हील आर्चेस में, या फिर व्हील आर्चेस में पीछे की तरफ ज्यादा टच हो रहा होगा, तो वो पोजीशन भी हमें चाहिए नहीं, हमें बराबर व्हील आर्चेस में बिल्कुल सेंटर पे चाहिए होता है। अगर डायमीटर के हिसाब से समझे तो सर्कमफेरेंस जो टायर का है, सर्कमफेरेंस ऑफ व्हील आर्च में इवनली टच होना चाहिए। तो जो सेमीस्फीयर बन रहा होता है व्हील आर्चेस का, वहां पर आप देखोगे तो टायर और व्हील आर्चेस का जो डिस्टेंस है वो हर तरह से बिल्कुल सेम होना चाहिए। इस तरह से आपका टायर सेंटर में होगा कास्टर एडजस्टमेंट के अंदर। अगर ये तीनों एडजस्टमेंट प्रॉपर हो जाते हैं तो आपके टायर्स एकदम स्ट्रेट लाइन में होंगे तीनों डायमेंशन में, और परफॉर्मेंस गाड़ी को बहुत अच्छा देंगे। टायर का वेयर एंड टेयर जो है वो कम हो जाएगा, लाइफ जो है टायर्स की बढ़ जाएंगी, आपकी गाड़ी बहुत स्मूथ चलेगी, बहुत वेल अलाइंड चलेगी, ड्राइव एक्सपीरियंस इंप्रूव होगा और फैमिली को भी बढ़िया कंफर्ट मिलता रहेगा। So wheel alignment is also a very essential process. अब finally tyre pressure monitoring system को चेक करने के लिए हमने क्या किया कि सबसे पहले तो सारे टायर्स में जो हवा है उसको थोड़ा थोड़ा सा कम करके एक पर्टिकुलर फिगर पर ला दिया, इक्वल कर दिया। उसके बाद में वापस से रिफिल शुरू करी सबसे पहले फ्रंट लेफ्ट टायर पर, और हमने देखा कि क्या फ्रंट लेफ्ट टायर पर जब हवा भर रहे हैं तो T P M S में जो स्क्रीन पर दिखा रहा है वो फ्रंट लेफ्ट टायर पर ही दिखा रहा है या कोई और टायर पर। Then हमें रियलाइज हुआ कि वो रियर लेफ्ट टायर का दिखा रहा है, तो हमें T P M S में ही रीलेबलिंग का काम करना पड़ा, जिसको रिकैलिब्रेशन बोलेंगे इस टर्म में। और उसमें क्या किया हमने, फ्रंट लेफ्ट और फ्रंट रियर जो दो टायर्स हैं उसके कॉम्बिनेशन को सेलेक्ट करके वहां पर हमने रीसेट किया, तो वो दोनों जो है आपस में एक्सचेंज हो गए। तो अब सेंसर्स वही है, टायर्स वही है, लेकिन जो लेबलिंग है वो फ्रंट लेफ्ट टायर की जीरो हो गई और रियर लेफ्ट टायर की टू हो गई। इस तरह से टायर की पोजिशनिंग है वो ऐसे है कि front left is zero, front right is one, rear left is two and rear right is three. इस तरह से जीरो वन टू थ्री ये नाम होते हैं टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम में सभी सेंसर्स के।
अब इसके बाद जब पीछे वाले टायर पर हवा डाल करके देखी गई तो फिर से हमको कुछ नया पता चला, हमने फिर से रिकैलिब्रेशन में उसको एडजस्ट किया। फिर फ्रंट राइट टायर में हम लोगों ने जब हवा डाली तो फिर से कुछ नया पता चला, वहां पर भी हमें फिर से एडजस्ट करना पड़ा। कुल मिलाकर तीन टायर्स में रीएडजस्टमेंट करने तक हमारा फोर्थ टायर ऑटोमेटिकली हमें पता था कि वो सही पोजीशन पर ही है, क्योंकि वो अभी तक किसी के साथ क्लैश नहीं हुआ। इस तरह से हमने फिर दोबारा सब में हवा डाली और फाइनली देखा कि जो टायर पर हवा डाल रहे हैं T P M S में, उसी टायर पर टायर प्रेशर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अब अजितेन भाई का फीडबैक ले लेते हैं, ajmera tyres में उनको कैसा एक्सपीरियंस मिला और इस तरह से गाड़ी को मेंटेन करते आए हैं वो थर्टी वन थाउजेंड किलोमीटर तक, तो उनका कैसा रहा एक्सपीरियंस। बट उससे पहले जान लेते हैं उनके ट्रैवल एंड पार्किंग प्रॉब्लम्स के सबसे बड़े सोल्यूशन को। ये है N G F one thirty two का PARKING TAG, जो इंडिया की सबसे बड़ी कार पार्किंग की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने में बहुत मदद करता है। ये एक सेल्फ एडहेसिव स्टिकर के साथ में आता है जिसको आपकी गाड़ी के ग्लास विंडशील्ड में अंदर की तरफ से लगाया जाना होता है और कार ओनर इसको स्कैन करके बहुत जल्दी ही अपना प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं। अक्सर हम लोग शहर में पार्किंग करते वक्त इस दुविधा में रहते हैं कि इसको कहाँ पार्क करें, किसी का गेट तो ब्लॉक नहीं हो रहा, किसी रेसिडेंशियल ओनर की पार्किंग तो हम लोग गलती से यूज नहीं कर रहे हैं, या किसी और को हम ऑफेंड तो नहीं कर रहे हैं, नो पार्किंग एरिया में तो नहीं लगा रहे। इस तरह की चिंताओं के साथ में हम अक्सर अपना विजिटिंग कार्ड या मोबाइल नंबर छोड़ने के सोचते हैं अपनी गाड़ी के साथ में, लेकिन वो सेफ नहीं होता क्योंकि अपना मोबाइल नंबर अक्सर आधार कार्ड से या फिर बैंक से लिंक होता है। ऐसे में N G F one thirty two का जो PARKING TAG है, इसकी वजह से अपने को विजिटिंग कार्ड या पर्सनल नंबर लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। कभी भी किसी को अगर अपनी गाड़ी की पार्किंग से कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो वो इस टैग में लगे हुए क्यू आर कोड को स्कैन करके हमें एक कस्टम मैसेज भेज सकते हैं कुछ ही सेकंड्स के अंदर, और एन जी एफ की वेबसाइट के थ्रू वो कस्टम मैसेज हमको एस एम एस में आ जाता है और इसके लिए उस इंसान को सिर्फ चार डिजिट के हमारी गाड़ी के रजिस्ट्रेशन नंबर को डालना होता है। इस तरह से कार के ओनर को एस एम एस के थ्रू पता चल जाता है कि गाड़ी की पार्किंग में कुछ प्रॉब्लम है और वो जल्दी से वहां जाकर के इस पार्किंग की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं। कस्टम मैसेज के अलावा इसमें डायरेक्टली कॉलिंग करने का ऑप्शन भी है जो आप इनेबल या डिसेबल कभी भी कर सकते हो। इसके अलावा इसमें आप इमरजेंसी कॉन्टैक्ट भी सेव कर सकते हो। इसके अलावा इस टैग को इनेबल या डिसेबल आप किसी भी वक्त कर सकते हैं एन जी एफ की वेबसाइट पर जाकर के, और, और ये सब काम बहुत ईजिली हो जाते हैं। बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है जो N G F one thirty two की टीम ने किया है। सो अजितेम भाई, अब आपकी सर्विस तो थर्टी वन थाउजेंड किलोमीटर पे हो गई थी, सिर्फ thirty one thousand fifty kilometre extra हो गए आपके।
हाँ।
उसके बाद में आपने अपना wheel alignment, balancing और ये भी करा लिया रोटेशंस। कैसे रही आपकी एक्सपीरियंस इसके साथ में, ajmera tyres की सर्विस के साथ में?
नहीं तो जैसे कि जयका के साथ मेरा है वैसा ajmera tyres से भी मेरा काफी पुराना रिलेशन है। हालांकि पहले मैं त्रिमूर्ति नगर वाले सेंटर पे आता था, बट अभी मुझे पता चला कि रिसेंटली उन्होंने यहाँ पे ओमकार नगर में भी एक नया सेंटर खोला है।
हम्म अभी कुछ ही सालों पहले खुला है ना,
हाँ, एक डेढ़ साल हो गया और मैं बीच में नागपुर में था नहीं तो मुझे जानकारी नहीं थी। बट अभी ये तो मेरे लिए और भी कन्वीनियंट हुआ है क्योंकि सेम स्टैंडर्ड सर्विस मिलता है, घर के बहुत पास है तो उतना दूर जाओ आओ।
राइट?
और इनका ये भी एक अच्छा है कि फ़ोन करके अगर अपन अपॉइंटमेंट ले ली तो तुरंत में काम हो जाता है।
जल्दी नंबर लग जाता है,
जैसा अभी आज सुबह मैं इनको फ़ोन करके साढ़े दस बजे फ़ोन करके ग्यारह बजे आया तो मेरी गाड़ी तुरंत अटेंड हो गई और बड़े तेजी से, हाँ बड़े तेजी से एक घंटे में मेरा फुल काम खत्म हो गया, जिसमें गाड़ी का पूरा चारों चक्कों का बैलेंसिंग, उसके बाद रोटेशन और अलाइनमेंट हो गया।
पैंतालीस मिनट में आपका काम खत्म हो गया लगभग। हम्म हो गया।
तो और क्योंकि ये सब ए एम सी में था, मुझे एक भी रुपया चार्ज नहीं कर, पे करना पड़ा, तो वो और भी अच्छी बात है।
एंड मीनवाइल आपने वो कैलिब्रेशन भी कर लिया उनके साथ, हवा का टेस्टिंग करते करते काफी कोऑपरेट किया टीम ने।
हाँ, तो अभी वो भी हो गया है।
हाँ, वो एक यहाँ का बहुत अच्छा है कि अगर हम लोग हमारे जेन्युइन प्रॉब्लम इनके साथ शेयर करते हैं तो टीम अच्छे से कोऑपरेट करती है and they actually go beyond what is expected to give you a nice experience.
या out of the way service दे रहे हैं।
So it's a हाँ, तो बहुत अच्छा लगता है।
अच्छा, ए एम सी का कितना खर्चा आपको देना पड़ रहा है हर साल?
ए एम सी इनका दो साल का है और उसके लिए शायद एट थाउजेंड रुपीज कुछ चार्ज था।
तो आपने तो पहले बार ले लिया होगा जब आपकी गाड़ी ली थी।
मतलब हाँ, वो तो मैं दो हज़ार बीस में ले लिया था, तो वो अभी इस साल थोड़ी देर में एक्सपायर हो जाएगा।
हम्म छह आठ महीने में।
तो हाँ, तो that's okay.
हम्म फिर आप दोबारा रिन्यू करोगे।
Hmm
कितना खर्चा हुआ था उसका ए एम सी का?
eight thousand eight thousand कुछ था ऊपर सा डेढ़ सौ दो सौ रुपया कुछ।
eight thousand rupees में। हाँ, अभी थोड़ा चेंज हो गया हो सकता है।
हाँ, मुझे एग्जैक्ट अमाउंट नहीं पता, और अभी हो सकता है हजार पंद्रह सौ से वो महंगा भी हो गया हो तो, बट ठीक है ना।
हम्म
अभी आप अगर रेगुलरली अलाइनमेंट बैलेंसिंग करते भी हो तो उतना खर्चा तो आपको देना ही पड़ता है।
मैं उनकी ए एम सी की करंट कॉस्ट को स्क्रीन पर दिखा दूंगा, बाकी में चेंज होता रहेगा तो उसको,
हाँ, क्योंकि उसमें आपको तीन कूपन्स मिलते हैं फॉर अलाइनमेंट एंड बैलेंसिंग, और उसके अलावा आपको तीन कूपन्स मिलते हैं जिसमें आपको एक्सेसरीज और लेबर पे डिस्काउंट है।
जिसमें आप पंक्चर वगैरह भी करवा सकते हो, सर्विसिंग वगैरह, हाँ
हाँ, पंचर हो गया, इंजन ऑयल, यहाँ पे बाकी इनके जितने भी सर्विसेज है उसमें आपको लेबर पे फाइव परसेंट और ओवरऑल पार्ट्स या कुछ ऐसा बीस परसेंट डिस्काउंट आपको उससे मिल जाता है।
मिल जाएगा। वंडरफुल। सो
तो मैं बीच में मशरूम पंचर कराया था तो वो भी मेरे को अच्छा डिस्काउंटेड है, जो पाँच सौ रुपये का होता है वो मेरे को अराउंड ढाई सौ साढ़े तीन सौ ऐसा कुछ, अभी याद नहीं, काफी टाइम हो गया उसको।
काफी सारे पैसे, काफी पैसे सेव हो गए।
हाँ, बट उसमें सेव हो जाता है। और उसके ऊपर सबसे अच्छा फायदा होता है कि आप अनलिमिटेड नाइट्रोजन भर सकते हो, हाँ, जितने बार चाहते हो।
वाह।
तो उसमें भी एक होता है कि आपको एक पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट मिलता है क्योंकि फ्री है, आप कभी भी जाते हो, आप वीकली हो गया या बाई वीकली हो गया, हर पंद्रह दिन में।
हाँ, फिर आप डिसिप्लिन वे में मेंटेन करते हो गाड़ी को,
हाँ, मैं कभी भी निकलता हूँ दस पंद्रह दिन में तो एक बार इधर से गाड़ी डाल के नाइट्रोजन चेक करवा लेता हूँ, फिर आगे बढ़ता हूँ। तो that becomes a good habit.
वो आपका customer I D check करते होंगे ना?
हाँ, वो यहाँ पे इनका एक वो होता है जैसा नाइट्रोजन कार्ड है, ये हर टाइम का अलाइनमेंट डन का है, तो जैसा अभी ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, हाँ, वैक्सीनेशन और ये इनका नाइट्रोजन कार्ड है, तो ये उन्होंने डेट लिखा हुआ है जैसा तेईस दो हजार तेईस तक वैलिड है ये, तो वो तब तक के मैं इसको ले सकता हूँ।
लेबल, इतने सारे लेबल लग गए अब। ओके, बच्चों के वैक्सीनेशन जैसा। ओके ओके,
और इसका दूसरा एडवांटेज ऐसा है कि आप इसको ऑल ओवर, हाँ इंडिया, मतलब जहाँ जहाँ पे इनके आउटलेट्स है वहाँ वहाँ पे, हाँ, तो अभी यहाँ पे है या ऊना ऊना में भी इनके आउटलेट्स है, नागपुर में भी कई सारी जगह पे।
इंडिया नहीं, इनके बहुत कम आउटलेट्स हैं जहाँ पे। हाँ, I think सेंट्रल इंडिया में काफी सारे आउटलेट्स हैं। हम्म मुंबई में भी है शायद।
हाँ, मुझे आइडिया नहीं, उनको भी एक बार अपने को इनसे पूछना होगा, इनकी साइट पे है लिस्ट उसका।
<laughs> वेबसाइट पे जाके लिस्ट देख के मैं डाल दूंगा।
हाँ, तो जैसा भी मैं बहुत बार मैं जयका से आता हूँ तो Trimurti Nagar on the way पड़ता है, तो मैं वहीं से निकल के त्रिमूर्ति नगर में दो मिनट रुक के हवा चेक करके तुरंत घर आ सकता हूँ। तो ये एक मैटर ऑफ कन्वीनियंस हो जाता है कि थ्रू आउट, हाँ, आप कहीं पे भी जाओ तो उनका नियरेस्ट लोकेशन में जाके आपका सर्विस, और ये ए एम सी हर जगह ऑनर होता है, आपका नाइट्रोजन कार्ड हर जगह ऑनर होता है, और इनके पास भी आ, इनका खुद का इंटरनल सिस्टम है, तो उस पर आपका रिकॉर्ड होता है, तो जैसे आप फोन करते हो तो आपका पूरा पहले का हिस्ट्री इनको पता हो जाता है, तो they can give you the service likewise.
अच्छा है, मल्टीपल लोकेशंस का कौन होता है?
It's very nice experience.
Right, perfect. So viewers के लिए मेरी इन्फॉर्मेशन ये है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please hit the like button and comment में अपनी ओपिनियन बताइए। ajmera tyres में अगर आपको सर्विस चाहिए और आपके शहर में वो है या नहीं, अपनी लिस्ट में मैंने दिखाई दी थी स्क्रीन पर, अगर आपको चाहिए है तो आप डिस्क्रिप्शन में दी हुई डिटेल पर उनको कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ताकि आपके ए एम सी के लिए जो भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए वो आपको वहाँ पे मिल सकती है। इस तरह से और भी ओनरशिप रिव्यूज हमारे आने वाले हैं और अजीतेम भाई के थर्टी वन थाउजेंड किलोमीटर का जो ओनरशिप रिव्यू है वो भी जल्दी ही आने वाला है। तो ऐसे सभी हमारे ownership reviews, car maintenance tips and tricks के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन के साथ ताकि आपको फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। And until next video, goodbye and drive safe.